नमस्कार साथियों, राजकीय महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है। तो आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है उससे जुड़ी प्रक्रिया में RAM NIWAS MEHRA इस वीडियो में आपके लिए लेकर उपस्थित हूँ। साथियों, आपको वीडियो को अंत तक अवश्य देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर आल पर भी क्लिक करना है, क्योंकि मैं इसी प्रकार के महत्वपूर्ण कंटेंट लेकर आपकी सेवा में इस चैनल पर उपस्थित रहता हूँ। तो चलिए साथियों, देखते हैं संपूर्ण प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप, आपको कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है, एप्लीकेशन कैसे प्रिंट करनी है, सब कुछ इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो सबसे पहले आपको जो भी आपके कंप्यूटर, लैपटॉप या पीसी में जो ब्राउज़र है उसमें आपको लिखकर सर्च करना है। जैसा मैंने लिखा है शाला दर्पण, ऐसा लिखकर आपको सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे और नीचे की ओर आएंगे तो आपको यहाँ राजरमसा की साइट सबसे पहले मिल जाएगी। जब ये साइट आपके सामने आ जाए तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे कुछ टाइम प्रोसेस होगी और इस तरह की इस तरह का होम पृष्ठ आपके सामने खुलकर आएगा। अब आपको यहाँ देखना है, नीचे कुछ आपको रनिंग टैब मिलेंगे। इन रनिंग टैब में आपको यहाँ सर्च करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ वो। आप जैसे यहाँ सर्च करेंगे आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ MGGS नेम से। तो अगर ये ऑप्शन आपके सामने नहीं आता है तो यहाँ एरो का निशान जो आपको दिया है इस पर क्लिक कर लेना है और आपको जो ये इस ऐसा लिखा दिखाई देगा MGGS, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का नवीन पोर्टल आपके सामने खुलकर आएगा। तो आपको यहाँ प्रवेश कौन सी कक्षा से कहाँ तक आपको विद्यार्थियों को दिला सकते हैं वो सब जानकारी आपको यहाँ मिल जाएगी। आप यहाँ स्क्रीन को अप और डाउन करके देख सकते हैं और यहाँ आपको इम्पोर्टेंट नोट भी मिलेगा जिसमें आपको बताया जाएगा। इस नोट को साथियों आपको अवश्य पढ़ना है। इसमें आपको बताया जा रहा है राज्य के छात्र छात्राओं के शैक्षिक विकास हेतु शिक्षा निदेशालय राजकीय माध्यमिक महात्मा गांधी विद्यालय अंग्रेजी माध्यम में सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए कक्षा एक से बारहवीं तक प्रवेश हेतु प्रवेश प्रारंभ कर दिए गए हैं। तो अब आपको इस चीज़ को अच्छे से चेक कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ क्लिक करना है, जहाँ मैं बता रहा हूँ आपको तीन वाइट लाइन दिखाई देगी, इस पर क्लिक करना है। जिससे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ कई अन्य ऑप्शन खुलकर आएंगे। तो यहाँ मैं सबसे पहले बिंदुवार आपके साथ चर्चा कर लेता हूँ कि सबसे पहले आपको शेड्यूल वाला ऑप्शन देखना है। शेड्यूल पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने यहाँ खुलकर आ जाएगी। तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन से संबंधित इन्फॉर्मेशन फ्रॉम डेट क्या रहने वाली है वो चार पाँच दो हज़ार तेईस से नौ पाँच दो हज़ार तेईस तक का आपको टाइम दिया जाएगा। तो ये तो रहा साथियों शेड्यूल ऑप्शन पर जो जानकारी आपको मिलेगी। अब अगली इन्फॉर्मेशन हम देख लेते हैं कि आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। तो उसके लिए वही आपको तीन वाइट लाइन दिखाई दे रही है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने और और ऑप्शन यहाँ खुलकर आ जाएंगे। तो यहाँ एक ऑप्शन आपको आ, मिल जाएगा स्टूडेंट एप्लीकेशन फॉर्म नेम से। तो साथियों यहाँ आपको मिलेगा कैसे आपको बच्चे का ऑनलाइन आवेदन करना है, वो संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ फिलअप करनी होगी। तो आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह का होम पृष्ठ आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ मैं बिंदुवार आपको समझा देता हूँ साथियों कैसे आवेदन करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पूछा जाएगा क्लास इन विच एडमिशन, किस क्लास में बच्चा एडमिशन लेना चाहता है वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ दर्ज करनी होगी, तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। जिस भी क्लास में आपका बच्चा एडमिशन लेना चाहता है वो क्लास आपको एक से बारह यहाँ मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ आपको दिया हुआ है L K G, U K G, nursery का भी ऑप्शन मिलेगा। तो हम उदाहरण के तौर पर यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं, कक्षा एक में हम बच्चों को एडमिशन दिलाना चाहते हैं। अब कौन से विद्यालय में दिलाना चाहते हैं उसके लिए आपके पास यदि उस स्कूल की एन आई सी I D है तो आप सीधे इस यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। और यदि आपके पास N I C I D नहीं है तो आप स्कूल को यहाँ सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ आपको ऑप्शन दिया हुआ है बाय स्कूल सिलेक्शन, तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे कुछ टाइम प्रोसेस होगी, इस तरह से आपके सामने यह इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो आप यहाँ सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा, उसके बाद ब्लॉक सेलेक्ट कर लीजिएगा, उसके बाद विद्यालय आपको यहाँ चयन करने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरह आपको ये जानकारी यहाँ फुलफिल कर लेनी है। फिर आपको आना है साथियों यहाँ नीचे की ओर, हाँ आपसे जानकारी पूछी जाएगी detail of last class student study की आपको डिटेल यहाँ पूछी जाएगी। तो यदि बच्चा आपका पहले यहाँ एक एक बिंदुवार में आपके साथ शेयर कर लेता हूँ, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे, स्टेट प्राइवेट स्कूल में पढ़ा है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे, और अदर स्टेट स्कूल में पढ़ा है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे, और किसी भी विद्यालय में नहीं पढ़ा है तो आप नन पर भी क्लिक कर सकते हैं। मैं यहाँ नन करके आपको बता देता हूँ, परंतु आपका बच्चा जिस भी विद्यालय में पढ़ा हो वो आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना। मैं एग्जाम्पल के रूप में यहाँ नन पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो जैसे मैंने नन सेलेक्ट किया आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। अब आपको यहाँ स्टूडेंट का नेम बिल्कुल एक्यूरेट जो नेम है वो यहाँ लिख देना। डेट ऑफ बर्थ स्टूडेंट की यहाँ क्लिक करके आपको सर्च करते हुए दर्ज कर देनी है। ऑटोमेटिकली एज यहाँ विद्यार्थी की सेलेक्ट होकर आ जाएगी। उसके बाद आपको जेंडर की इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी, तो आपको यहाँ जेंडर में भाई मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर तीन ऑप्शन मिलेंगे। तो जो भी बच्चे के लिए उचित रहे वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपसे अगली जो जानकारी मांगी जाएगी वो पेरेंट टाइप पूछी जाएगी। तो आपको पेरेंट टाइप पे यहाँ मदर जैसे यहाँ मिल रहा है मदर फादर, उसके अलावा नो मदर फादर, मैं हाईलाइट करके बताता हूँ साथियों, no mother father only mother. तो जो भी बच्चे के लिए उचित रहे वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ फुलफिल करना होगा, फादर का नेम आपको यहाँ इंटर कर लेना है, मदर का नेम आपको यहाँ इंटर कर लेना है। तो इस तरह साथियों इतनी जानकारी आप फुलफिल कर देंगे। फिर आप आएंगे यहाँ नीचे की ओर, जहाँ आपसे रेजिडेंशियल एड्रेस विद्यार्थी का पूछा जाएगा। तो यह संपूर्ण एड्रेस आपको बच्चे का यहाँ प्रोवाइड करवा देना है। ये मैंडेटरी है साथियों, आपको देखना है जहाँ जहाँ भी स्टार लगा हुआ है वो मैंडेटरी है। उसके बाद सिटी, विलेज और टाउन आपको यहाँ दर्ज कर देने। उसके बाद अगले जो इन्फॉर्मेशन आपसे यहाँ पूछी जाएगी वो पूछी जाएगी विद्यार्थी के सिटी, विलेज, टाउन के पिन कोड संबंधी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ दर्ज कर देनी है। फिर आना है आपको यहाँ नीचे की ओर, जहाँ आपसे जानकारी अगली जो मांगी जाएगी पेरेंट्स ग्रेजुएशन, पेरेंट्स या गार्जियन मोबाइल नंबर की, तो आप पेरेंट्स या गार्जियन के मोबाइल नंबर यहाँ एंटर कर दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ जो ऑप्शन मिल रहा है सबमिट एप्लीकेशन का, इस सबमिट एप्लीकेशन पर आपको क्लिक कर देना है। साथियों मैं आपको बिल्कुल वीडियो में बड़े आराम से, और वीडियो चाहे लंबी हो लेकिन मैं संपूर्ण प्रक्रिया अपने चैनल पर बताता हूं। तो आप यहाँ सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आपकी एप्लीकेशन सबमिट होगी आपके पास एक रेफरेंस आईडी आएगी, उस रेफरेंस आईडी को आपको नोट डाउन कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ तीन जो वाइट लाइन दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने अन्य ऑप्शन यहाँ खुलकर आ जाएंगे। तो अब आप बच्चे के एप्लीकेशन की इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ मिल जाएगा view and print application form. तो आपको इस ऑप्शन पर अब क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने यहाँ खुलकर आएगी। तो आपको यहाँ स्टूडेंट का नेम जैसा आपने एप्लीकेशन में लिखा था वही नेम आप यहाँ दर्ज करेंगे, पेरेंट्स के मोबाइल नंबर यहाँ दर्ज कर देंगे और विद्यार्थी की डेट ऑफ बर्थ यहाँ दर्ज कर लेंगे। उसके बाद नीचे जो आपको ऑप्शन मिलेगा उस पर आपको दिखाया जाएगा view and print student application. तो जब आप सारी जानकारी ऊपर फुलफिल कर देंगे और यहाँ क्लिक करेंगे तो जो ऑनलाइन आवेदन आपने किया है वो संपूर्ण आपके सामने खुलकर आ जाएगा और आप यहाँ से विद्यार्थी का एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह साथियों जो आपके विद्यार्थी हैं राजकीय महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में अध्ययन करना चाहते हैं तो आप आवेदन मोबाइल से बड़े आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस जानकारी को हमारे अन्य साथियों तक भी पहुंचाइएगा। और हाँ साथियों, आप वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना एंड में भूल जाते हैं तो ये ना कीजिएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं साथियों इसी तरह के अहम अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार।